हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का Exam Master चैनल में। और इस वीडियो में मैं बात करूंगा लिखित परीक्षा, यूपी टीईटी कोर्ट अपडेट, याची जो भी हैं और भी बहुत सारी बातें। जो भी मेरे व्यूअर्स हैं वो इस वीडियो को पूरा देखें। मैं अपने स्तर से आपकी सभी संभावनाओं पर खरा उतरने का प्रयास करूंगा और आपके मन में जो भी कंफ्यूजन है उसे दूर करने का प्रयास करूंगा। और जो भी मैं बोलूँगा ये मेरी पर्सनल राय है, आप इसे चाहें तो सार्वजनिक समझ सकते हैं, वरना ये मेरी व्यक्तिगत राय है। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि आप लोगों को शुरू से पता है कि यूपी टेट का कोर्ट केस तभी से चल रहा है जब से आंसर की लॉन्च हुई है और जब से इसका रिज़ल्ट आया है। और इसका लाभ ऐसा सुनने में आ रहा था कि सिर्फ याचियों को मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। सारे प्रदेश के स्टूडेंट्स के रिज़ल्ट पर ये लिखा हुआ है कि यूपी टेट के अधीन है ये रिज़ल्ट। तो इसका मतलब ये है कि कोर्ट के फैसले का जो असर होगा वो सभी के रिज़ल्ट पर पड़ेगा, क्योंकि ये लिखा हुआ है परीक्षा नियामक प्राधिकारी की तरफ से आपके रिज़ल्ट पर। पहली चीज़ जो ये थी। दूसरी बात, अगर आपको लाभ नहीं मिलता है तो आप अपने रिज़ल्ट के बेस पर कोर्ट जा सकते हैं और इसे चैलेंज कर सकते हैं। तीसरी बात यह है कि अभी जिस प्रकार से इस फैसले की सुनवाई चल रही है, हर सुनवाई में ऐसा लगता है कि ये केस पूरी तरह से विद्यार्थियों के पक्ष में है, इतने नंबर बढ़ने चाहिए। और मेरे हिसाब से मेरी भी पर्सनल राय रही यही है कि इस मामले में नंबर बढ़ने चाहिए। जी हाँ, यूपी टीईटी का जो पेपर हुआ था उसमें गलतियाँ बहुत सारी हैं और उसके साक्ष्य भी बेहद सटीक लगाए गए हैं, तो मेरी राय में भी नंबर बढ़ने चाहिए। अब कितने बढ़ने चाहिए, तो कुछ कॉमन प्रश्न हैं पाँच छः जो मैं कहूँगा कि हाँ बिल्कुल उन पर बढ़ने चाहिए। जैसे आपका पिता वाला है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ वाला है, बोलियों वाला है, और द संस्कृत का दा धातु वाला है, किशोरावस्था वाला है, और आपका मानसिक उद्वेलन वाला है। तो ऐसे ही ये कुछ कॉमन बेसिक क्वेश्चन हैं जिन पर वाकई में नंबर बढ़ने चाहिए या कॉमन अंक मिलने चाहिए और सभी विद्यार्थियों का कल्याण होना चाहिए। तीसरी बात यह है कि जैसे आज 15 फरवरी की जो भी सुनवाई हुई है और इसके बाद डेट आ गई है 26 फरवरी को, और ऐसा कहा जा रहा है कि याचियों को फॉर्म भर, भरने की जो डेट है वो बढ़ा दी गई है। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि याचियों को जो फॉर्म भरने की डेट है या जो भी है, ये राहत मिल रही है, तो इसका लाभ क्यों नहीं उठा रहे हैं ये लोग, फॉर्म क्यों नहीं भर रहे हैं? चलिए छोड़िए, ये मेरा मैटर नहीं है। लेकिन फिर भी अगर कोर्ट की सुनवाई का फैसला नहीं आता है और लिखित परीक्षा अपने नियमतः समय 12 मार्च को हो जाएगी, तब क्या होगा?
तो मेरे हिसाब से जितने भी विद्यार्थी यूपी टेट पास हैं या यूपी टेट फेल हैं, आप सभी दोनों लोगों के लिए जो लोग फेल हैं वो प्रतीक्षा करें और जो लोग पास हैं वो तैयारी करते रहें और जो फेल हैं वो भी पढ़ते रहें, क्योंकि पढ़ना जो है कभी ज़्यादा नहीं होता या आपका ख़राब नहीं जाएगा। अगर आप पढ़े रहेंगे तो आपके लिए ही प्रॉफिटेबल रहेगा। और लिखित परीक्षा का जो निर्धारित तिथि है वो 12 मार्च है और 99.99 मेरे हिसाब से ये परीक्षा अपने निर्धारित समय पर हो जाएगी, करवा लेंगे ये लोग, क्योंकि पेपर जो बनने की प्रक्रिया है वो शुरू हो गई है और अब 20 तारीख से सेंटर बनना भी शुरू हो जाएगा इसका। तो हो सकता है आपका जो एडमिट कार्ड है वो 26 फरवरी से अपलोड हो जाए वेबसाइट पर, नहीं तो 1 मार्च से कंफर्म अपलोड हो जाएगा ये। तो क्योंकि 26 फरवरी से एडमिट कार्ड बनने की प्रक्रिया जो है वो शुरू हो जाएगी। तो जितने भी लोग लिखित परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी पर विशेष ध्यान दें। इन सब चीज़ों से मत विचलित हों कि परीक्षा की डेट बढ़ जाएगी या जो भी है, आप 12 मार्च ही परीक्षा की तिथि को मान करके चलें। और जिन लोगों का करेक्शन हो गया है, सब कुछ ठीक है, आपका एडमिट कार्ड आएगा, आप जाइए परीक्षा दीजिए। और जिन लोगों ने अपना नंबर बढ़ा करके फॉर्म भर दिया था और करेक्शन कर लिया है तो उनके लिए भी कोई ऑप्शन नहीं है। आप लोग बस ये है कि अगर आपका एडमिट कार्ड आता है या नहीं आता है, आने की स्थिति में अगर आप एग्ज़ाम देने जाइएगा कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग जो है एलिजिबल हैं, क्योंकि मामला आपका कोर्ट में है, आपका रिज़ल्ट कोर्ट के अधीन है। लेकिन फिर भी वैसे बहुत कम चांस है कि एडमिट कार्ड आएगा, लेकिन अगर फिर भी आपको मौका मिलता है तो आप लोग जा सकते हैं अपने स्वविवेक से, ठीक है। और बाकी अगर कोई कंफ्यूजन होता है, मैंने बहुत सारी चीज़ें बता दी हैं, आगे भी मैं आपको वीडियोस में अपडेट देता रहूँगा। तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.